हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले तीसरे ओडीआई मुकाबले के अंदर, जो कि नेशनल स्टेडियम कराची में खेला जाने वाला है। और यह सीरीज का आखिरी मुकाबला होगा और निर्णायक भी होगा, क्योंकि इस मुकाबले से ही सीरीज डिसाइडर होने वाला है। क्योंकि अगर यह मुकाबला पाकिस्तान जीत जाती है तो वह सीरीज जीत जाएगी और अगर न्यूजीलैंड जीतती है तो वह यह सीरीज जीतकर ऐतिहासिक रिकॉर्ड बनाना चाहेगी और जो है पाकिस्तान में पहली सीरीज दर्ज, जीत दर्ज करना चाहेगी। तो देखते हैं क्या होता है। सीरीज का दूसरा मुकाबला जो हुआ था वो बेहतरीन हुआ था और जिसमें कि न्यूजीलैंड ने पाकिस्तानी टीम को जो है एक सौ बयासी रन पर समेट दिया था और वह मुकाबला आसानी से जीत लिया था। पहले तो हमने देखा न्यूजीलैंड की तरफ से डिवोन कॉनवे और केन विलियमसन ने ज़बरदस्त पारियां खेली और केन विलियमसन ने बयासी रनों की ज़बरदस्त पारी खेली। वहीं डिवोन कॉनवे का एक बेहतरीन शतक देखने को मिला था। हमने देखा पाकिस्तान की तरफ से नसीम शाह ने तीन विकेट लिए, जो कि सीरीज में अभी तक सात विकेट ले चुके हैं। पहले माफ़ कीजिए, आठ विकेट ले चुके हैं। पहले मुकाबले में उन्होंने पाँच विकेट लिए थे और वहीं दूसरे मुकाबले के अंदर जो है उन्होंने तीन विकेट लिए थे। उनके बाद मोहम्मद नवाज ने भी बेहतरीन और घातक गेंदबाजी करते हुए चार विकेट निकाले, जिसकी वजह से जो है दो सौ इकसठ रन पर न्यूजीलैंड की पहली पारी सिमट गई और पाकिस्तान को जीतने के लिए एक सौ, दो सौ बासठ रनों का लक्ष्य मिला, जिसको कि चेस नहीं कर पाई पाकिस्तान की टीम और एक सौ बयासी रनों पर ऑल आउट हो गई, जिसकी वजह से यह मुकाबला न्यूजीलैंड ने जीत लिया। इस मुकाबले में कई महत्वपूर्ण फैक्ट देखेंगे हम जो कि होने वाले हैं। इस मुकाबले में हो सकता है कुछ चेंज देखने को मिले। फिन एलन को ड्रॉप करके जो है एक एक्स्ट्रा बैट्समैन खिलाया जा सकता है। हो सकता है कि इसमें जो है नए खिलाड़ी को मौका दिया जा सकता है। वहीं जो है पाकिस्तान की तरफ से भी कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि इसमें किसी नए खिलाड़ी को मौका दिया जा सकता है। अब देखते हैं क्या होता है। तो हम बताएंगे venue stats, player stats, expected playing eleven और Dream 11 Team के बारे में, जो कि महत्वपूर्ण रहने वाला है और एक बेहतरीन फैंटेसी टीम आपको बनाकर दे देंगे, जिससे कि आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी हो सकती है। दोनों टीमों के बीच यह सीरीज, सीरीज डिसाइडर मुकाबला है और यह जो है दोपहर के तीन बजे आरंभ होगा, कराची में महत्वपूर्ण होगा। पिच रिपोर्ट जान लेते हैं तो लास्ट मुकाबला जो हुआ था पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में हुआ था और यह महत्वपूर्ण रहने वाला था। इस पिच पर जो है बैटिंग को काफ़ी मदद मिलती है, जैसा कि हमने देखा कि पिछले मुकाबले के अंदर जो है डिवोन कॉनवे और केन विलियमसन ने ज़बरदस्त पारियां खेली। वहीं जो है पाकिस्तान की तरफ से कोई भी बल्लेबाज ज़बरदस्त बल्लेबाजी नहीं कर पाया, जिसकी बदौलत टीम एक सौ बयासी रनों पर सिमट गई। अच्छी गेंदबाजी हुई और सभी गेंदबाजों ने न्यूजीलैंड की तरफ से एक और दो विकेट निकाले।
और ड्राई सरफेस रहता है यह पिच। रन पर ओवर इस पिच पर 5.56 की औसत से लगातार बनते हैं ओडीआई क्रिकेट में, जो कि बहुत ही सम्मानजनक रहता है। इस पिच पर फर्स्ट इनिंग का स्कोर देख लेते हैं तो पहली पारी में पिछले मुकाबले के अंदर दो सौ इकसठ रन न्यूजीलैंड ने बनाया था दस विकेट के नुकसान पर, जिसको कि चेस नहीं कर पाई थी पाकिस्तान की टीम और एक सौ बयासी रनों पर ऑल आउट हो गई थी। तो यहाँ पर जो है रनों का पीछा करते हुए बहुत कम देखने को मिलता है कि टीम जीत सकती है। 255 रन नौ विकेट के नुकसान पर बने थे, दो सौ उन्यासी रन नौ विकेट के नुकसान पर, 305 रन सात विकेट के नुकसान पर और 309 रन पाँच विकेट के नुकसान पर इस पिच पर बने हैं लास्ट के पिछले पाँच मुकाबले के अंदर, जिसमें से अभी तक एक सौ बयासी रन पर ऑल आउट हो गई थी टीम, दो सौ अट्ठावन रन चार विकेट के नुकसान पर चेस कर लिया गया था। 255 रनों का पीछा करते हुए टीम ने चेस कर लिया था, जो कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पहला मुकाबला हुआ था। दो सौ उन्यासी रन बने थे और दो सौ निन्यानवे रन का टारगेट मिला था डकवर्थ लुईस नियम के तहत, जिसको कि अड़तालीस दशमलव दो वर्ष में चेस कर लिया गया था। 305 रन पहली पारी में बने थे, जिसको चेस कर रही थी टीम और दो सौ अड़तीस रनों पर ऑल आउट हो गई। 309 रनों का पीछा कर रही थी टीम और 225 रनों पर ऑल आउट हो गई। तो यहाँ पर जो है ज़्यादातर सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ऑल आउट हुई है पिछले पाँच मुकाबलों के अंदर। वहीं फर्स्ट इनिंग में भी ज़्यादा विकेट गिरे हैं, आठ से नौ विकेट गिरते नजर आते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है गेंदबाजों को काफ़ी मदद मिलती है। लेकिन एक से दो बैटर वन डाउन बैटिंग करने वाले बल्लेबाज ज़्यादातर जो है सेंचुरी लगाकर इस पिच पर जाते हैं। हमने देखा पिछले मुकाबले के अंदर बाबर आजम ने अच्छी बल्लेबाजी की थी, उससे बाद वाले मुकाबले में डिवोन कॉनवे और केन विलियमसन ने अच्छी बल्लेबाजी की। इस तरह से जो है इस मुकाबले के अंदर भी देखने को मिल सकता है। इस वेन्यू पर पाकिस्तान ने टोटल चार मुकाबले खेले हैं, तीन में उसे जीत मिली है और आखिरी मुकाबला जो उसने खेला था न्यूजीलैंड के खिलाफ उसमें हार का सामना करना पड़ा है। वहीं न्यूजीलैंड ने इस पिच पर दो मुकाबले खेले हैं, जिसमें उसे एक में जीत मिली है और एक में उसे हार का सामना करना पड़ा है। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम पिछले पाँच मुकाबलों में से तीन मुकाबले जीती है, तो यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने काफ़ी महत्वपूर्ण रोल निभाया है और जो है जीत हासिल की है। लास्ट मुकाबले के अंदर सात विकेट तो पेसर ने लिए थे, वहीं दस विकेट स्पिनर्स को मिले थे, जो कि बहुत ही बेहतरीन रहा है। पेसर ने इस पिच पर पिछले पाँच मुकाबलों के अंदर छत्तीस विकेट लिए हैं। फर्स्ट इनिंग के अंदर जो है उन्नीस विकेट लिए हैं, वहीं सेकेंड इनिंग में जो है उन्हें सत्रह विकेट मिला है, जो कि दोनों पारियों में महत्वपूर्ण रहते हैं तेज गेंदबाज और स्पिनर्स भी। पिछले पाँच मुकाबलों के अंदर जो है चौंतीस विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं। पहली पारी के अंदर जो है पंद्रह विकेट लिया है स्पिनर्स ने, वहीं सेकेंड इनिंग में जो है उन्नीस विकेट लिए हैं स्पिनर्स ने। सो यहाँ पर तेज गेंदबाज और स्पिनर्स दोनों को काफ़ी मदद मिलती है दोनों पारियों के अंदर।
पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के टीम न्यूज़ की तरफ जान लेते हैं। हैरिस सोहेल, फ़खर जमान जो कि खेले हैं, दोनों मुकाबले खेले थे। तैयब ताहिर, उस्मान मीर भी मुकाबला खेले हैं। कामरान गुलाम डेब्यू कर सकते हैं इस मुकाबले के अंदर, हो सकता है कि उनको इस बार मौका दिया जा सकता है। हेनरी सिपले पहले मुकाबले में खेले थे, दूसरा मुकाबला उनको ड्रॉप कर दिया गया था। एडन मिलने जो है इंजर्ड हैं और ब्लार टिकनर उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर शामिल किए गए हैं और डग ब्रेसवेल भी रिप्लेसमेंट के तौर पर शामिल किए गए हैं। मार्टिन गुप्टिल, ट्रेंट बोल्ट को इंक्लूड नहीं किया गया ओडीआई स्क्वाड के लिए। दोनों टीमों के हेड टू हेड स्टैट्स जान लेते हैं। तो दोनों टीमों के बीच टोटल सात मुकाबले खेले गए हैं। तीन पाकिस्तान ने जीते हैं, तीन न्यूजीलैंड ने जीते हैं। एक मुकाबले का कोई नतीजा नहीं निकल पाया था। पाकिस्तान चलिए अब जान लेते हैं पाकिस्तान के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाले है इस मुकाबले के लिए। इस मुकाबले में फ़खर जमान इमामुल हक के साथ ओपन करने आएंगे। बाबर आजम वन डाउन बैटिंग करने आएंगे। गजब के बल्लेबाज हैं ये और पूरे वाइट बॉल क्रिकेट में बेहतरीन खिलाड़ी माने जाते हैं। मोहम्मद रिजवान, हारिस सोहेल, आगा सलमान, मोहम्मद नवाज, नसीम शाह, उस्मा मीर, मोहम्मद वसीम जूनियर और हारिस रऊफ खेलने वाले हैं इस मुकाबले के अंदर। Bench player Tayyab Tahir, Shan Masood, Mohammad Hasnain, Kamran Ghulam और शाहनवाज धानी। हो सकता है कि इस मुकाबले में शान मसूद को मौका दिया जा सकता है और मोहम्मद हसनैन को हरीश रऊफ की जगह टीम में शामिल किया जा सकता है। देखते हैं क्या होता है। Starting overs Naseem Shah, Mohammad Wasim junior, Mohammad Nawaz और हरीश रऊफ गेंदबाजी करने वाले हैं। वहीं डेथ ओवर्स की गेंदबाजी हरीश रऊफ, मोहम्मद वसीम जूनियर और नसीम शाह गेंदबाजी कर सकते हैं। न्यूजीलैंड के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन के बारे में जान लेते हैं। तो न्यूजीलैंड की तरफ से ओपन करने आएंगे फेन एलन, जो कि खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं। इन्होंने दोनों मुकाबले में, पहले मुकाबले के अंदर स्टार्ट इन्होंने अच्छा किया था, लेकिन दूसरे मुकाबले में ये जल्दी आउट हो गए थे। डिवोन कॉनवे पिछले मुकाबले के हीरो रहे थे, मैन ऑफ द मैच भी इन्होंने एक बेहतरीन शतकीय पारी खेली थी पिछले मुकाबले के अंदर। केन विलियमसन ने भी बयासी रनों की ज़बरदस्त पारी खेली थी। लग रहा था कि शतक लगा जाएंगे, लेकिन वो जो है मोहम्मद नवाज की गेंद पर आउट हो गए। टॉम लेथम जल्दी आउट हो गए थे। Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Mitchell Bracewell, Mitchell Santner, Ish Sodhi. Ish Sodhi ने पिछले मुकाबले के अंदर बेहतरीन गेंदबाजी की थी। Tim Southee, Lockie Ferguson. Lockie Ferguson अभी तक अपेक्षा के अनुरूप जो है गेंदबाजी नहीं कर पाए हैं और इन्होंने विकेट नहीं निकाला है। Bench player Henry Nicholls, Blair Tickner और हेनरी सिपले रहने वाले हैं। स्टार्टिंग ओवर्स की गेंदबाजी Tim Southee, Mitchell Santner, Lockie Ferguson गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। वहीं डेथ ओवर्स की गेंदबाजी Tim Southee, Lockie Ferguson, Daryl Mitchell और मिचेल ब्रेसवेल गेंदबाजी कर सकते हैं। चलिए अब हम महत्वपूर्ण प्लेयर्स के बारे में जान लेते हैं जो इस मुकाबले के अंदर खेलने वाले हैं और उनका जो है स्टैट्स क्या रहा है।
मैच में। मुकाबले के अंदर बाबर आजम जो कि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, दस मुकाबलों के अंदर सात सौ सड़सठ विकेट उन्होंने, माफ़ कीजिएगा, सात सौ सड़सठ रन बनाया है दस मुकाबले के अंदर, पचासी का बैटिंग एवरेज और सत्तासी के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी की है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। इमामुल हक नौ मुकाबले चार सौ उन्नीस रन, बावन का बैटिंग एवरेज और नब्बे के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी की है, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन एवरेज रहता है किसी भी बल्लेबाज के लिए। टॉम लेथम दस मुकाबले तीन सौ ग्यारह रन, चौवालीस का बैटिंग एवरेज, निन्यानवे के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी की है पिछले दस मुकाबले के अंदर, जो कि महत्वपूर्ण रहा है। इस मुकाबले में ये जो है एक बेहतरीन बल्लेबाजी कर सकते हैं और एक शतक भी लगाकर जा सकते हैं, तो आप इनको जीएल में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। डिवोन कनवे दस मुकाबले दो सौ सत्तानवे रन, सैंतीस का बैटिंग एवरेज, अठहत्तर का स्ट्राइक रेट रहा है। इन्होंने पिछले मुकाबले के अंदर शतक भी जड़ा है, तो ये आपके महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए। बेहतरीन गेंदबाजी कर रहे हैं इस सीरीज में नसीम शाह, जो कि पाकिस्तान की तरफ से पाँच मुकाबले अठारह विकेट इन्होंने लिया है। पिछले पाँच मुकाबले के अंदर अठारह विकेट, देख सकते हैं कितना गजब की गेंदबाज हैं ये, और स्पीड भी इनकी काफ़ी अच्छी रहती है। पाँच की इकोनॉमी और चौदह का स्ट्राइक रेट रहा है। ये महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए। मोहम्मद नवाज आठ मुकाबले सोलह विकेट, चार की इकोनॉमी, उनतीस का स्ट्राइक रेट। तो ये दोनों खिलाड़ी आपके बहुत ही महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं। आप जो है इन दोनों खिलाड़ियों को महत्वपूर्ण समझ करके ही आप अपनी टीम में रखिएगा। नौ मुकाबले पंद्रह विकेट टीम सऊदी, पाँच की इकोनॉमी और उनतीस का स्ट्राइक रेट। ये भी महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले, क्योंकि फर्ग्यूसन अपेक्षा के अनुरूप गेंदबाजी नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इनको जीएल में ड्रॉप कर सकते हैं। आठ मुकाबले नौ विकेट, छः की इकोनॉमी और चौवालीस का स्ट्राइक रेट रहा है इनका पूरे आठ मुकाबले के अंदर पिछले। चलिए अब हम जान लेते हैं कि कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन क्या रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए। कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। बाबर आजम और केन विलियमसन रहने वाले हैं इस मुकाबले के अंदर। हो सकता है कि इस मुकाबले में बाबर आजम एक बड़ी पारी खेल सकते हैं, तो आप इनको जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। डिफरेंशियल पिक और जो कैप्टन और वाइस कैप्टन के हो सकते हैं उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पिछले मुकाबले के अंदर शतकवीर रहे Devon Conway, back to back century लगाने में एक्सपर्ट हैं, तो इनको जो है आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। मिचेल ब्रेसवेल आपके यूनिक पिक होने वाले हैं, जिन्होंने पहले मुकाबले के अंदर बेहतरीन गेंदबाजी की थी और बल्लेबाजी भी की थी, तो आप इनको जो है जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। ग्लेन फिलिप, इमामुल हक, इमामुल हक एक बेहतरीन स्ट्राइक से बल्लेबाजी करने वाले प्लेयर हैं, आप इनको जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन जीएल में बना सकते हैं। बाबर आजम इस मुकाबले के अंदर बड़ी पारी खेलने वाले हैं, तो आप इनको जीएल में कैप्टन जरूर बनाइएगा।
फर, लुकी फर्ग्यूसन, हरिस रऊफ और नसीम शाह, ये आपके डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। इन तीनों में से दो को आप रोटेट कर सकते हैं। नसीम शाह फर्ग्यूसन के साथ आप जा सकते हैं या फिर हरिस रऊफ और फर्ग्यूसन के साथ आप जीएल में कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको बना सकते हैं, जिससे कि आपको एक बेहतरीन टीम बनाने में आसानी होगी। टॉम लेथम आपके यूनिक पिक रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए, क्योंकि ये गजब के खिलाड़ी हैं और टॉप क्लास बल्लेबाजी करते हैं, तो आप इनको जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर ट्राई करिएगा। चलिए अब हम Dream 11 पर किस प्रकार से टीम बनानी है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, किस प्रकार टीम बनानी है उसको बताते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से आप जो है टॉम लेथम और मोहम्मद रिजवान को आप रख सकते हैं। आप जीएल में टॉम लेथम को कप्तान भी बना सकते हैं, जो कि महत्वपूर्ण रह सकते हैं इस मुकाबले के लिए। Kane Williamson, Babar Azam, Devon Conway, Imamul Haq सबसे महत्वपूर्ण प्लेयर इस मुकाबले के लिए इमामुल हक रहने वाले हैं। Mitchell Bracewell, Mohammad Nawaz, Tim Southee, Naseem Shah और हरिस रऊफ ये आपके जीएल में, जीएल टीम में रहने वाले हैं। और जो है आप इन खिलाड़ियों को जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाकर मेगा कंटेस्ट विनर बन सकते हैं। आपके यूनिक पिक होंगे इमामुल हक, तो आप इनको जीएल में कैप्टन जरूर बनाइएगा, जिससे कि आप जो है रैंक आपका बेहतरीन रहे। धन्यवाद।